हेलो दोस्तों, welcome to extremely super. Spiderman सभी का चहीता सुपर हीरो है, लेकिन Spider-man की एक ऐसी सीरीज भी है जिसके बारे में काफ़ी लोग नहीं जानते। आज के इस वीडियो में हम Spider-man की उसी सीरीज को एक्सप्लेन करने वाले हैं। स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि कर्नल जॉन जेमसन एक स्पीच दे रहे हैं, जिसमें वो बोलते हैं कि छः महीने पहले हम लोगों ने एक सैटेलाइट को वॉर्म होल से सूरज के दूसरे तरफ भेजा, जिससे हमें पता चला कि सूरज के दूसरे तरफ एकदम अर्थ जैसी दूसरी दुनिया है, जिसे कि हमने नाम दिया काउंटर अर्थ। लेकिन वो सैटेलाइट बस इतनी सी वीडियो सेंड करके ही ब्लास्ट हो गया। इसलिए अब हम इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए कुछ लोगों को काउंटर अर्थ पर भेजेंगे कि वहाँ के लोगों ने ऐसा क्यों किया। इसके बाद हमें पीटर पार्कर को दिखाया जाता है, जिसमें जे जोना जेमसन पीटर को बताता है कि जॉन जेमसन उसी का बेटा है। इतने में ही पीटर का स्पाइडर सेंस चालू हो जाता है, जिससे पीटर को पता चल जाता है कि कुछ तो गड़बड़ है। फिर पीटर अपना सूट पहनता है और वो इस गड़बड़ का पता लगाने के लिए चला जाता है। तब Spider-man देखता है कि वैनम और कार्नेज भी स्पेसशिप में जा रहे हैं और Spider-man भी उनके पीछे पीछे स्पेसशिप पर जाता है और जे जोना जेमसन Spider-man को स्पेसशिप पर जाते हुए देख लेता है और बोलता है कि ये Spider-man फिर से काम खराब करने आ गया। Spider-man वैनम और कार्नेज को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वैनम उसे पकड़ लेता है और फिर कार्नेज बोलता है कि हमें काउंटर अर्थ और सिनॉप्टिक के पास पहुंचने से कोई नहीं रोक सकता। और फिर वो दोनों मिलकर Spider-man को नीचे गिरा देते हैं और ख़ुद स्पेसशिप के अंदर चले जाते हैं। Spider-man अपने जाले से एक पैराशूट बनाकर नीचे चला जाता है, लेकिन वैनम और कार्नेज जॉन जेमसन पर अटैक कर देते हैं और स्पेसशिप का कनेक्शन अर्थ से टूट जाता है। और जैसे ही Spider-man नीचे आ रहा होता है, नीचे खड़े सारे लोग Spider-man को नीचे आता देख यही सोचने लगते हैं कि ये सब Spider-man ने किया है और आर्मी Spider-man को पकड़ने की कोशिश करती है, लेकिन Spider-man वहाँ से बचकर भाग जाता है। फिर हमें एक हफ्ते बाद का सीन दिखाया जाता है, जिसमें हम देखते हैं कि सभी लोग अब भी Spider-man को ही बुरा मान रहे हैं। फिर हमें जे जे जॉनसन की न्यूज़ दिखाई जाती है, जिसमें वो बोलता है कि जो कोई भी Spider-man को पकड़वाएगा वो उसे 10 मिलियन डॉलर का इनाम देगा। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि एक बिल्डिंग में आग लगी हुई है और एक लड़की उसी बिल्डिंग में फंसी हुई है। Spider-man उसे बचा लेता है और जैसे ही वो वहाँ से जा रहा होता है तो सारे लोग मिलकर उस पर पानी से अटैक कर देते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये आग भी Spider-man ने ही लगाई है। इतने में ही एक पत्थर ऊपर से गिरता है, लेकिन Spider-man उस आदमी को मरने से बचा लेता है। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि Spider-Man एमजे के पास गया है और न्यूज़ में हमें दिखाया जाता है कि सभी लोगों को यही लगता है कि कल रात उस आदमी को बचाते हुए Spider-man उस पत्थर के नीचे दबकर मारा गया। फिर पीटर पार्कर बोलता है कि मेरे समझ नहीं आ रहा कि मुझे क्या करना चाहिए। फिर एमजे बोलती है, पीटर तुम्हें कुछ अच्छा करने के लिए किसी सूट की ज़रूरत नहीं है।
और दुनिया के लिए जितना ज़रूरी Spider-man है उतना ही ज़रूरी पीटर पार्कर भी है। तो फिर पीटर बोलता है कि अब मुझे एक ब्रेक लेना चाहिए, शायद Spider-man कल रात सच में मारा गया। फिर हमें न्यूज़ में दिखाया जाता है कि जॉन जेमसन अभी ज़िंदा है और वो काउंटर अर्थ पर पहुंच गया है, लेकिन वो अपनी वीडियो में बोलता है कि हमने जितना सोचा था काउंटर अर्थ की हालत उससे बहुत ज़्यादा ख़राब है, मैं अकेला ये सब नहीं कर सकता। अगर इन क्रीचर्स को यहाँ पर नहीं रोका गया तो अगला नंबर हमारी अर्थ का होगा। और इतने में ही वो कनेक्शन टूट जाता है। फिर पीटर बोलता है कि इस बार हमें Spider-man की नहीं पीटर पार्कर की ज़रूरत है। फिर हमें छः महीने बाद का सीन दिखाया जाता है जिसमें जॉन जेमसन को बचाने के लिए सोलेरस टू मिशन भेजा जा रहा है। हम देखते हैं कि पीटर भी उसी मिशन में काम कर रहा है। फिर हमें Spider-man का नया सूट दिखाया जाता है जो उसने नैनोटेक से बनाया हुआ है। Spider-man शिप के अंदर जा रहा होता है, लेकिन निक फ्यूरी उसे रोक लेता है। फिर Spider-man निक फ्यूरी को बताता है कि अकेला वही है जो जॉन जेमसन को बचा सकता है, और उनकी एक छोटी सी फाइट होती है। फिर निक फ्यूरी मान जाता है और Spider-man को अंदर जाने देता है। पीटर उस स्पेसशिप को लेकर वार्म होल से काउंटर अर्थ पर पहुंच जाता है, लेकिन जैसे ही वो काउंटर अर्थ पर पहुंचता है तो उसकी स्पेसशिप को एक लाइट बीम से पकड़ लिया जाता है और Spider-man उससे बचने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो उससे बाहर नहीं निकल पाता। फिर कुछ रोबोट्स उसकी शिप को पकड़कर नीचे क्रैश करा देते हैं। जैसे ही Spider-Man स्पेसशिप से बाहर निकलता है तो वो रोबोट्स बोलते हैं, अपने आप को हमारे हवाले कर दो, हाई एवोल्यूशनरी और महाराज टाइगर की आज्ञा से तुम्हें गिरफ्तार किया जाता है। लेकिन Spider-man उन्हें चकमा देकर वहाँ से भाग जाता है। फिर कुछ और लोग अपने उड़ने वाली बाइक से उसका पीछा करते हैं और वो लोग Spider-man को पकड़ लेते हैं। तो उनमें से एक बोलता है, जितना भागना चाहते हो भाग लो Spider-man, लेकिन तुम हमसे बच नहीं सकते। और फिर वो अपना मास्क नीचे करता है तो हम देखते हैं कि वो एक टाइगर है जो इंसान जैसा दिखता है। तो Spider-man भी उसे देखकर चौंक जाता है और उससे पूछता है कि तुम क्या हो? तब वो टाइगर बताता है, हम लोग वंडागोर के योद्धा हैं, यहाँ के लोग मुझे महाराज टाइगर बोलते हैं, और ये है जावा सिपाही उर्सुला, और ये है खूबसूरत राजकुमारी वर्मिन, और ये हैं हमारे सबसे शक्तिशाली योद्धा श्रीमान रामा। Spider-man उनसे भागने की कोशिश करता है, लेकिन वो लोग उसके पीछे पड़ जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि ये अर्थ जानवर जैसे लोगों से भरी हुई है। यहाँ पर इंसान भिखारियों की तरह रहते हैं और जानवर राज करते हैं। फिर Spider-man अपने सूट का इनविजिबल मोड ऑन करके गायब हो जाता है और उन लोगों को चकमा दे देता है, लेकिन वो लोग उसे फिर से देख लेते हैं।
और उस पर अटैक करके उसे गिरा देते हैं और उसे पकड़कर अपने साथ ले जाते हैं। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि उन जानवरों ने Spider-man को बांध रखा है और वो लोग कंफ्यूज हैं कि Spider-man उनकी तरह मकड़ी वाला एक जानवर है या फिर एक इंसान, इसीलिए वो लोग उसे काट कर देखना चाहते हैं। फिर हमें हाई इवोल्यूशनरी को दिखाया जाता है जो उन लोगों से बोलता है कि तुम लोगों ने अभी तक इसका मास्क क्यों नहीं उतारा है। तो वो बकरा बोलता है, क्षमा कीजिएगा महामहिम, लेकिन ये सूट किसी एडवांस टेक्नोलॉजी से बना हुआ है जिसके बारे में हम नहीं जानते, लेकिन हम इसे काट कर इसका डीएनए सैंपल ले सकते हैं। और ये एपिसोड यहीं पर ख़त्म हो जाता है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी comment करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि मुझे इसका अगला पार्ट बनाने की मोटिवेशन मिले, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि जैसे ही मैं इसका अगला पार्ट अपलोड करूं तो आपको इसकी नोटिफिकेशन मिल जाए।